परिचय। बच्चों, आज हम अवकल समीकरण सीखेंगे। तो प्रश्न है कि हमें अवकल समीकरण को सीखने की आवश्यकता क्यों है? क्या कोई बता सकता है? सर, क्योंकि अवकल समीकरण एक अभिव्यक्ति है जो मात्राओं और उनके परिवर्तन की दर से संबंधित है। बहुत अच्छा। कोई और? सर, क्या हम अवकल समीकरण के माध्यम से विकास दर का वर्णन कर सकते हैं? हाँ, और एक अवकलन समीकरण का हल केवल एक संख्या नहीं है, अपितु एक फलन भी है। क्या ये दिलचस्प नहीं है? चलो अब शुरू करते हैं। इस पाठ में आप जानेंगे कि अवकलन समीकरण को कैसे हल करते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अवकल समीकरण की कोटि और घात ज्ञात करना, अवकल समीकरण के व्यापक और विशिष्ट हल ज्ञात करना, दिए हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्माण करना, पृथक्करण चर विधि द्वारा अवकल समीकरण द्वारा हल निकालना, समघातीय अवकल समीकरण को हल करना और रैखिक अवकल समीकरण को हल करना। आधारभूत संकल्पनाएं। एक समीकरण जिसमें स्वतंत्र चर, आश्रित चर एवं उनके अवकलज सम्मिलित होते हैं, एक अवकलन समीकरण कहलाता है। एक ऐसा अवकलन समीकरण जिसमें केवल एक स्वतंत्र चर सम्मिलित होता है, सामान्य अवकल समीकरण कहलाता है। उदाहरण के लिए dy बटा dx minus x log x बराबर शून्य। अवकल समीकरण की कोटि। अवकलन समीकरण की कोटि अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम अवकलज होती है। उदाहरण के लिए एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग बराबर e की घात x एक अवकल समीकरण है। उच्चतम कोटि वाले अवकलज अर्थात डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग की कोटि दो होती है। अवकल समीकरण की डिग्री यानी घात। अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात उस अवकलज समीकरण की घात कहलाती है। उदाहरण के लिए एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग बराबर e की घात x एक अवकल समीकरण है।
इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है। एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग संपूर्ण घात एक बराबर e की घात x, अर्थात उच्चतम कोटि के अवकलज की घात एक है। उदाहरण, निम्नलिखित अवकल समीकरण की कोटि और घात ज्ञात करें। हल दिया गया है कि डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग की संपूर्ण घात तीन जमा dy बटा डी एक्स बराबर साइन एक्स। इस अवकल समीकरण में कोटि दो है और घात तीन है। अवकल समीकरण का व्यापक एवं विशिष्ट हल। व्यापक हल। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशि c का मान बदल सकता है। उदाहरण के लिए अवकल समीकरण dy बटा डी एक्स बराबर e की घात x minus दो, इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। व्यापक हल को निम्न प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। समीकरण एक के दोनों तरफ़ समाकलन करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर e की घात x minus दो x प्लस सी। इसे समीकरण दो से चिन्हित करें। हल में c का मान कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जब हम y का अवकलन करते हैं तो c का मान शून्य हो जाता है, क्योंकि एक अचर का अवकलन शून्य होता है। विशिष्ट हल। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशि c का एक विशिष्ट मान होता है। इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान समस्याओं में होते हैं। अवकलन समीकरण dy बटा डी एक्स बराबर e की घात x minus दो का व्यापक हल y बराबर e की घात x minus दो x प्लस सी है, जब y शून्य बराबर तीन है। इसका तात्पर्य है x बराबर शून्य पर y बराबर तीन है। समीकरण दो में x तथा y का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है c बराबर दो। अवकलन समीकरण का विशिष्ट हल है y बराबर e की घात x माइनस दो x जमा दो।
उदाहरण, अवकलन समीकरण dy बटा dx बराबर चार एक्स माइनस दो का विशिष्ट हल ज्ञात कीजिए। जब x बराबर तीन है, तब y बराबर पाँच दिया गया है। हल दिया गया है dy बटा dx बराबर चार एक्स माइनस दो dy बराबर चार एक्स माइनस दो dx। दोनों पक्षों का समाकलन करते हैं। Y के सापेक्ष एक का समाकलन बराबर x के सापेक्ष चार एक्स माइनस दो का समाकलन। Y बराबर दो एक्स वर्ग माइनस दो एक्स प्लस सी व्यापक हल है। जब y बराबर पाँच, x बराबर तीन हो, तब पाँच बराबर दो गुणा तीन वर्ग माइनस दो गुणा तीन प्लस सी। पाँच बराबर अट्ठारह माइनस सिक्स प्लस सी। पाँच माइनस बारह बराबर सी, सी बराबर माइनस सात। दी गई प्रारंभिक स्थिति के लिए विशिष्ट हल y बराबर दो एक्स वर्ग माइनस दो एक्स माइनस सात है। दिए हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्माण। स्वैच्छ अचर युक्त तथा एक्स वाई में एक दिए गए समीकरण से एक अवकलन समीकरण का निर्माण करने के लिए दिए गए समीकरण को x के सापेक्ष निरंतर उतनी बार अवकलित किया जाता है, जब तक एक स्वैच्छ अचर न आ जाए। इन समीकरणों का उपयोग स्वैच्छ अचर को हटाने के लिए किया जाता है। स्वैच्छ अचर को हटाने से प्राप्त समीकरण को वांछनीय अवकलन समीकरण कहा जाता है। सामान्यतः यदि दो चरों के बीच का समीकरण में n स्वैच्छ अचर हैं, तब इन स्वैच्छ अचरों को हटाकर प्राप्त हुआ अवकलन समीकरण n कोटि का होगा। महत्वपूर्ण बिंदु। एक एक रेखा का समीकरण y बराबर mx plus c है, जहां m और c स्वैच्छ अचर हैं। दो, मूल से होकर गुजरने वाली एक रेखा का समीकरण y बराबर mx होता है, जहां m एक स्वैच्छ अचर है। तीन, वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र h k तथा त्रिज्या r है, x माइनस एच पूरे का वर्ग प्लस y माइनस के पूरे का वर्ग बराबर r वर्ग है।
उदाहरण, वक्र कुल का अवकलन समीकरण ज्ञात कीजिए। Y बराबर m cos छह x plus n sin छह x, जहाँ m n स्वच्छ अचर हैं। हल दिया है y बराबर m cos छह x plus n sin छह x। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। समीकरण एक का x के सापेक्ष अवकलन लेने पर हम पाते हैं dy बटा dx बराबर माइनस छह m साइन छह x जमा छह n cos छह x। इसे समीकरण दो से चिन्हित करें। समीकरण दो का x के सापेक्ष अवकलन लेने पर हम पाते हैं d दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस m cos छह x minus छत्तीस n साइन छह x। इसे इस प्रकार से लिखा जा सकता है। D दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस गुणा m cos छह x plus n sign छह x। इसे समीकरण तीन से चिन्हित करते हैं। समीकरण तीन में y का मान रखने पर हम पाते हैं d दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस वाई। अतएव d दो y बटा dx वर्ग प्लस छत्तीस वाई बराबर शून्य। यही वांछनीय अवकलज समीकरण है। प्रथम कोटि एवं प्रथम घात के अवकल समीकरण को हल करने की विधियाँ। पृथक्करणीय चर वाले अवकल समीकरण। अवकलज समीकरण निम्नलिखित रूप का होता है। Dy बटा dx बराबर fx बटा gy या gy बटा fx या fx गुणा gy। उन्हें क्रमशः इस तरह से लिखा जा सकता है। Gy dy बराबर fx dx या dy बटा gy बराबर dx बटा fx या dy बटा gy बराबर fx dx एवं इसके पश्चात वे समाकलित हों। उदाहरण, अवकल समीकरण को हल कीजिए। Dy बटा dx बराबर e की घात x minus y plus x वर्ग गुणा e की घात घटा y। हल दिया है dy बटा dx बराबर e की घात x घटा y plus x वर्ग गुणा e की घात घटा y।
दाएँ पक्ष से e की घात घटा y उभयनिष्ठ लेने पर हमें मिलता है dy बटा dx बराबर e की घात x प्लस x वर्ग गुणा e की घात घटा y। चरों का पृथक्करण करते हैं तथा हमें मिलता है e की घात y dy बराबर e की घात x प्लस x वर्ग dx। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हमें मिलता है y के सापेक्ष e की घात y का समाकलन बराबर x के सापेक्ष e की घात x जमा x वर्ग का समाकलन। अर्थात e की घात y बराबर e की घात x प्लस x घन बटा तीन प्लस c। ये दिए गए अवकलन समीकरण का व्यापक हल है। समघातीय अवकलन समीकरण। एक प्रथम अवकलज समीकरण के रूप में m x y d x जमा n x y d y बराबर शून्य को समघातीय कहा जाता है। यदि कैपिटल M और कैपिटल N दोनों गुणांक फलन समान घात के समघातीय समीकरण हों। हल विधि। प्रतिस्थापन y बराबर vx या x बराबर uy का उपयोग करते हैं। प्रतिस्थापन के बाद परिणामी समीकरण पृथक्करणीय समीकरण होता है। उदाहरण, अवकल समीकरण को हल कीजिए। Dy बटा dx बराबर x वर्ग y बटा x घन जमा y घन। हल दिया है dy बटा dx बराबर x वर्ग y बटा x घन जमा y घन। इसे समीकरण एक नाम दीजिए। ये एक समघातीय अवकलन समीकरण है। हम y बराबर vx रखेंगे। X के सापेक्ष दोनों तरफ़ अवकलन करने पर dy बटा dx बराबर x गुणा dv बटा dx जमा v। अतएव समीकरण एक को इस प्रकार लिखा जा सकता है। V जमा x गुणा dv बटा dx बराबर vx घन बटा x घन जमा v घन गुणा x घन। V जमा x गुणा dv बटा dx बराबर v बटा एक जमा v घन। X dv बटा dx बराबर v बटा एक जमा v घन घटा v।
जो बराबर होगा v घटा v घटा v की घात चार बटा एक जमा v घन के। दोनों पक्षों पर समाकलन करते हैं तथा हमें प्राप्त होता है x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन बराबर घटा v के सापेक्ष एक जमा v घन बटा v की घात चार का समाकलन। X के मोड का लॉग बराबर एक बटा तीन v घन घटा v के मोड का लॉग जमा लॉग c। Vx के मोड का लॉग बटा c बराबर एक बटा तीन v घन। ये इंगित करता है vx बटा c बराबर e की घात एक बटा तीन v घन। ये इंगित करता है कि y बटा c बराबर e की घात x घन बटा तीन y घन अथवा y बराबर c गुणा e घात x घन बटा तीन y घन। रैखिक अवकलन समीकरण। रैखिक अवकलन समीकरण dy बटा dx जमा py बराबर q का हल, जहां p और q केवल x के फलन हैं, निम्नलिखित हैं। जहां i dot f समाकलन गुणक का प्रतीक है तथा इसे नीचे दिए गए सूत्रों के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। I dot f बराबर e की घात x के सापेक्ष p का समाकलन। यदि अवकलन समीकरण dx बटा dy जमा px बराबर q के रूप में हो, जहां p और q y के फलन हैं और न कि x के या अचर के। इस स्थिति में समाकलन समीकरण i dot f बराबर e की घात y के सापेक्ष p का समाकलन है और हल x गुणा i dot f बराबर y के सापेक्ष q गुणा i dot f का समाकलन जमा c है। नोट, यदि dy बटा dx का गुणांक इकाई न हो, तब इसे इस दौरान इकाई बनाया जाना चाहिए। उदाहरण, अवकलन समीकरण को हल कीजिए। हल दिया गया है dy बटा dx जमा तीन एक्स वर्ग y बराबर छह एक्स वर्ग। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। Px बराबर तीन एक्स वर्ग और qx बराबर छह एक्स वर्ग के साथ दिया हुआ समीकरण रैखिक है।
समाकलन गुणक को इस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। I dot F बराबर ई की घात x के सापेक्ष तीन एक्स वर्ग का समाकलन जो कि बराबर है e की घात x घन के। समीकरण एक को समाकलन गुणक से गुणा करने पर हमें मिलता है e की घात x घन गुणा dy बटा dx जमा तीन एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन गुणा y बराबर छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन अथवा d बटा dx गुणा e की घात x घन गुणा y बराबर छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हमारे पास है e की घात x घन गुणा y बराबर x के सापेक्ष छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन का समाकलन बराबर दो गुणा e की घात x घन जमा c। Y के लिए हल करने पर हमें मिलता है y बराबर दो जमा c गुणा e की घात घटा x घन। क्या आप जानते हैं? गोटफ्रिएड विल्हेम लेबनीज ने चर पृथक्करण की विधि दी। उन्होंने रैखिक अवकलन समीकरण का हल भी प्रदान किया। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक समीकरण जिसमें स्वतंत्र चर, आश्रित चर एवं उनके अवकलज सम्मिलित होते हैं, एक अवकलन समीकरण कहलाता है। अवकलन समीकरण की कोटि अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम अवकलज होती है। अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात उस अवकलज समीकरण की घात कहलाती है। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशि c का मान बदल सकता है। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशि c का एक विशिष्ट मान होता है। इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान की समस्याओं में होते हैं। यदि दो चरों के बीच के समीकरण में n स्वैच्छ अचर सम्मिलित हो, तब इन स्वैच्छ अचरों को हटाकर प्राप्त अवकलन समीकरण n घातीय होगा।
पृथक्करणीय चर के साथ अवकलन समीकरण में सर्वप्रथम हम चरों का पृथक्करण करते हैं एवं फिर उनका समाकलन करते हैं। प्रथम कोटि के अवकलन समीकरण के निम्न रूप को समघातीय कहा जाता है। यदि दोनों गुणांक फलन m तथा n एक समान घात के समघातीय समीकरण हो। सर्वप्रथम हम y बराबर vx का मान रखते हैं तथा फिर परिणामी समीकरण पृथक्करणीय चर होता है। रैखिक अवकलन समीकरण dy बटा dx जमा py बराबर q का हल। Y गुणा समाकलन गुणक बराबर x के सापेक्ष q गुणा समाकलन गुणक का समाकलन जमा c, जहाँ i dot f समाकलन गुणांक का प्रतीक है, बराबर e की घात x के सापेक्ष p का समाकलन, जहाँ p तथा q x के फलन हैं। यदि अवकलन समीकरण के रूप में dx बटा dy जमा px बराबर q लिया जाता है, तब इसका हल है x गुणा समाकलन गुणांक बराबर y के सापेक्ष q गुणा समाकलन गुणांक का समाकलन जमा c, जहाँ i dot f बराबर e की घात y के सापेक्ष p का समाकलन, जहाँ p और q y के फलन हैं, न कि x या अचर के।